दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे ftx के ftt token के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन थ्री यूएसडी का राउंड ट्रेड कर रहा है। एक अच्छे डाउन ट्रेंड, एक अच्छी डिप के अंदर अभी भी इस कॉइन के प्राइस हमें देखने को मिल रही है, जहां पर एक बहुत अच्छे पोस्ट इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। जो भी इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए बात करेंगे कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। दूसरा, जो प्रीवियस मूवमेंट में प्रीवियस ब्रेकआउट पे ऊपर वाले लेवल पर स्टक है, जल्दीबाजी में ऊपर बाई किया हुआ है, कितने टाइम में रिकवर हो सकता है, एक अच्छे मोमेंट के लिए कितना टाइम लग सकता है, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level signal share किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हो, इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 3.04 यूएसडी पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। रिसेंटली अगर बात करें डंप की, तो यहाँ पर इस कॉइन ने अच्छा खासा ड्रॉप लिया था, जहाँ पर ऑलमोस्ट 2.5 यूएसडी के अराउंड तक, 2.3 यूएसडी तक प्राइस चली गई थी। वहाँ से बीच में फ्लक्चुएशन भी देखने को मिली और एक अच्छा मूवमेंट था। 2.3 यूएसडी से 3.4 यूएसडी तक का लेवल ट्राई किया था, 40-45% तक का, 50% तक का क्विक मूवमेंट इसकी प्राइस में देखने को मिला और यही फ्लक्चुएशन इसकी प्राइस में देखने को मिलती है, पंप एंड डंप देखने को मिलते हैं। जहां पर हमने जो आपको लेवल शेयर किए थे प्रीवियसली, हम रेगुलर बेसिस पर आपको इस कॉइन में एंट्री शेयर करें, जहां पर हमने three U S T, two point seven, two point six, two point eight इस लेवल की एंट्री शेयर की थी। वहां से आपके पोर्टफोलियो में अभी प्रॉफिट होगा जिन्होंने प्रीवियस वीडियोस देखे। दूसरा, यहाँ रिसेंट मूवमेंट में आपने हो सकता है कि थोड़ा बहुत प्रॉफिट जनरेट किया होगा। हमारे क्विक टारगेट 3.8 और 4.2 था, 3.8 तक अभी मूव नहीं किया है क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा मूव नहीं कर रहा और ये कॉइन भी इस लेवल पर ऑलमोस्ट एक अच्छी स्टेबिलिटी हमें देखने को मिल रही है। जो प्रीवियस सपोर्ट एरिया था जिसको इस कॉइन ने ब्रेक कर दिया था और उससे ऊपर हमें उससे नीचे डेली क्लोजिंग देखने को मिल रही थी, वो लेवल वापस इस कॉइन ने सपोर्ट बना लिया है। 2.8 यूएसडी वाला जो लेवल है वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन था, जहां पर इस कॉइन ने इस लेवल को भी मेंटेन किया था, उसके बाद यहाँ मेंटेन किया था, लेकिन यहाँ से ब्रेक कर दिया। तो अभी वो लेवल जो है वो इस कॉइन के लिए वापस सपोर्ट बन गया, जो कि प्रीवियस रेजिस्टेंस एरिया था। यहाँ पर जो ड्रॉप देखने को मिला 2.31 तक प्राइस चली गई थी, जहां पर 2.35 वाला सपोर्ट एरिया था और 2.8 रेजिस्टेंस एरिया। तो 2.8 से ऊपर अभी डेली क्लोजिंग की है और उससे ऊपर हमें प्राइस देखने को मिल रही है। 3 यूएसडी के अराउंड में एक अच्छी स्टेबिलिटी। यहाँ पर अगर हम 4 आवर के चार्ट में देखें या 1 आवर के चार्ट में देखें तो इस लेवल पर एक अच्छी स्टेबिलिटी, जहाँ पर 2.8, 2.9 को ट्राई ज़रूर कर रहा है, लेकिन इससे ऊपर ही हमें इसकी प्राइस में स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है। ऊपर की तरफ अगर बात करें रेजिस्टेंस एरिया की, तो 3.3 यूएसडी वाला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है।
उसको जैसे ही ब्रेक करेगा, एक दो बार ट्राई किया है डेली के अंदर, अभी दो दिन पहले भी ट्राई किया था लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया है। उससे ऊपर जैसे ही हमें डेली क्लोजिंग देखने को मिलती है, ये कॉइन अपनी प्रीवियस रैली को कंटिन्यू करेगा और 4 USD, 4.5 और 5 USD को इजीली ट्राई करेगा बहुत जल्दी, मतलब उसके बाद बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। एक इंपॉर्टेंट लेवल है 3.3 USD वाला लेवल। दूसरा, आज की जो डेली क्लोजिंग हुई है वो वीकली क्लोजिंग भी हुई है और वीकली के अंदर इस कॉइन ने भी जो 2.6 USD वाला लेवल है उससे नीचे प्राइस चली गई थी प्रीवियस वीक में और ऑलमोस्ट हमें क्लोजिंग भी 2.5, 2.45 का राउंड देखने को मिली थी। तो आज की जो वीकली क्लोजिंग हुई है यहाँ पर 2.6 से ऊपर हुई है, तो 2.6 वापस सपोर्ट बन गया है। तो यहाँ से भी बहुत ज़्यादा इसको आ, आ, डंप देखने को नहीं मिलेगा। 2.6 USD से ऊपर ऊपर ही प्राइस मेंटेन किए हुए हैं और उससे ऊपर ही हमें प्राइस देखने को मिलेगी। इससे ऊपर 3.5 USD वाला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है जिसको ट्राई करता है, थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस फेस करने को मिल सकता है। वही है 3.3 डेली के अंदर रेजिस्टेंस एरिया है और 3.5 वीकली के अंदर। इन दोनों लेवल्स को जैसे ही ब्रेक करके ऊपर वाले लेवल को ट्राई करता है, अपनी प्रीवियस रैली को कंटिन्यू करेगा। बात करते हैं इन ब्रेकआउट्स की, जहां पर इस कॉइन ने 0.97 से मूव करके यहां 5 USD तक ट्राई किया था और यहां 6 USD तक। इन ब्रेकआउट्स को हमने रिसेंटली नवंबर दिसंबर मंथ में ग्रैब करके अच्छा प्रॉफिट इस कॉइन के थ्रू जनरेट किया। बस आपको ध्यान ये रखना है कि ये कॉइन जो है ये एक तरह से बहुत ज़्यादा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन नहीं है। मतलब एक टाइम पर 2022 के अंदर इस कॉइन की वजह से स्कैम हुआ था। इसने यूज़र्स का जो फंड है, ये जो एक्सचेंज है FTX exchange, इसने यूज़र्स के फंड को यूज़ करके और स्कैम किया था, जिसकी वजह से इसकी प्राइस में बड़ा डंप देखने को मिला था। मार्केट ने भी इसकी वजह से मार्केट में भी डंप देखने को मिला था। तो इसलिए आपको बहुत ज़्यादा कैपिटल इस कॉइन में नहीं लगानी है, सिर्फ 10% कैपिटल से, टोटल कैपिटल का 10% पार्ट से ही ट्रेड करना है और इसकी फ्लक्चुएशन को ग्रैब करके हमें प्रॉफिट जनरेट करना है। बहुत ज़्यादा प्रॉफिट के चक्कर में ज़्यादा कैपिटल नहीं लगानी है। एंट्री की बात करें, प्रीवियसली जिन्होंने एंट्री ली है 3 USD, 2.7, 2.8 वाले लेवल पर, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने ऊपर बाय किया हुआ, तो किस लेवल पर आपने बाय किया है वो भी कमेंट करके बताएं। मैंने आपको बता दिया थोड़ा बहुत सिनेरियो, अभी क्लियर कट भी मैं आपको बता दूंगा। 3 USD वाला जो लेवल है वो एक अच्छा लेवल रहेगा अभी बाइंग के लिए, जिन्होंने प्रीवियसली एंट्री नहीं ली है 3 USD वाले लेवल पर एंट्री लेनी है। फर्स्ट लेवल रहेगा 70% पार्ट से एंट्री लेनी है, जो भी अमाउंट आप इस कॉइन में लगाना चाहते हैं उसके 70% पार्ट से एंट्री लेनी है। दूसरा 2.7 USD वाले लेवल पर बाकी 30% पार्ट से, इस टाइप से 70-30 के रेशो में 3 USD और 2.7 पर एंट्री लेनी है।
टारगेट्स की बात करें तो यहाँ से जैसे मैंने आपको बताया मूव करेगा तो 3.3, 3.5 वाले लेवल इंपॉर्टेंट जोन है, उनको जैसे ही ब्रेक करेगा तो 3.8, 4 यूएसडी, 4.5 को ट्राई करेगा। तो क्विक जैसे ही मूव करता है क्विक टारगेट आपके लिए 3.8 यूएसडी और 4.2 यूएसडी रहेगा, जहां पर आपको 60-40 के रेशियो में सेल करना है। दोनों लेवल्स पर आपको जहां पर जो टोकन बाई करेंगे उनके 60-40 के रेशियो में सेल लिमिट लगानी। शॉर्ट टर्म में आपके लिए 4.8 यूएसडी वाला लेवल टारगेट रहेगा, जहाँ पर आपको 100% पार्ट सेल आउट करना है। अब जिन्होंने ऊपर बाय किया हुआ है 3.5, 3.8 या 4 यूएसडी के अराउंड में, देखिए अगर आपकी बाइंग 3.5, 3.6 के अराउंड की है तो आपको जो टारगेट्स मैंने बताए हैं 3.8 और 4.2 उसके अराउंड के आपको टारगेट लगाने हैं, वो टारगेट लगाने हैं अगर आपकी बाइंग 3.6 से नीचे की है। अगर आपकी बाइंग 3.6 से ऊपर की है तो जो रिकवरी प्राइस है, जो बाइंग प्राइस है, उसी पर सेल लिमिट लगा करके रिकवरी पर फोकस करना है, क्योंकि थोड़ा टाइम लगेगा और उस लेवल की बाइंग आपके लिए रिस्की है। क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये रहता है कि बाई किया है हमने उस लेवल से ऊपर ऊपर ही कॉइन के प्राइस मेंटेन रहे, ये नहीं कि प्राइस वहाँ पर आ रही है फिर डंप कर गया 20% 15%, फिर रिकवरी का वेट कर रहे हैं, फिर वहाँ रिकवर हुआ, फिर हम प्रॉफिट कि भाई प्रॉफिट लेकर निकलेंगे, नहीं यहाँ से दस इतने दिन होल्ड किया 20% प्रॉफिट। तो ये इमोशनली ट्रेड नहीं करना कि इतने दिन होल्ड किया मैं तो प्रॉफिट लेकर ही निकलूंगा। इंपॉर्टेंट है हमारी कैपिटल रिकवर हो रही है, हम दूसरा किसी कॉइन से ट्रेड करके प्रॉफिट ले लेंगे। एक ही कॉइन में स्टक नहीं होना, पूरी कैपिटल एक कॉइन में नहीं लगानी, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई रखना है। ये स्ट्रेटेजी फॉलो करेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। दूसरा, बिटकॉइन की अपडेट मैंने शेयर की हुई है, उससे रिलेटेड भी वीडियो आपको ज़रूर वॉच करना है, क्योंकि बिटकॉइन पर ही बेस्ट सभी अल्ट्स कॉइन मूव करते हैं, तो उससे रिलेटेड जो भी अपडेट आती है वो देखना है। दूसरा, अभी जो भी फॉरेन एक्सचेंज जैसे बिनांस है, इससे रिलेटेड एक यहाँ पर न्यूज़ चल रही है और उससे रिलेटेड भी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, वो भी आपको ज़रूर वॉच करना है। दूसरा, जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level signal share की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हो, इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सब एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.